समझ में आया बेटा? पहला वाला फिर से मैं बता रहा हूं, इसमें जो कंडीशन है यानी जो इनइक्वालिटी है mod z is greater than and less than 3, इसको अलग अलग ब्रेक करते हैं। तो जब और इसमें हमेशा जो इनइक्वालिटी है उसको लेस देन 1 पे चेक करते हैं क्या आता है। तो यहाँ पे 1 is less than mod z, तो ये हो जाएगा 1 upon mod z is less than 1। और जब हम mod z is less than 3 रखेंगे तो ये हो जाएगा mod z upon 3 is less than 1। तो पहले वाले पार्ट में पहले वाले के अकॉर्डिंग होगा, दूसरे वाले पार्ट में दूसरे वाले के अकॉर्डिंग कॉमन लेंगे। और फिर अभी हमने आपको समेशन में बताया था कि किस तरीके से लिखते हैं, और यही लॉरेंट सीरीज है। इसके बाद दूसरा है, दूसरे में है mod z is greater than 3। अब इसमें एक ही इनइक्वालिटी है, तो mod z is greater than 3 यानी 3 से बड़ा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम इसको जब करेंगे, क्योंकि हमको लेस देन 1 लेना है, तो इस तरीके से हो जाएगा 3 upon mod z is less than, यानी 3 upon mod z is less than 1। तो अब हम यहाँ पे z common लेंगे, लेकिन पहले वाले पार्ट में तो z plus 1 है, लेकिन अब चूंकि एक ही है और एक मतलब एक ही इनइक्वालिटी है और उसी में आपका z जो है वो आपका डिनोमिनेटर में है, तो इसलिए दोनों जो है z denominator में रहेंगे, इसलिए दोनों आपके जो पार्ट है उसमें z हम कॉमन ले लेंगे और इस तरीके से लॉरेंट सीरीज आ जाएगा। तो लिख देंगे it is a Laurent series in the annulus, mod z is greater than 3 and less than r। R क्या रेडियस है जो कि बहुत लार्ज है, लेकिन मेन इसमें यह है कि इनइक्वालिटी में लेस देन 1 ही लेंगे। तो पहला और दूसरा देखिए, समझिए, तो कोई डाउट हो तो पूछिए।
Okay sir.
बस यहाँ पे सिर्फ समझना है बस। आगे बताएं बेटा।
Yes sir.
Yes sir.
अब आगे में क्या है, यहीं पे देखिए थोड़ा सा आगे के क्वेश्चन में क्या है वो यहीं पे देखिए, अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे जो थर्ड पार्ट है, अब थर्ड वाला क्या है, थर्ड वाले में देखिए आपको यहीं पे अभी क्लियर हो जाएगा।
ये पंखा बंद। अब थर्ड पार्ट में क्या है कि ये है आपका mod z mod z plus 1 is greater than 0 and less than 2, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो लेस देन 0 वाला है तो 0 अपॉन मॉड z, अगर अलग अलग लेंगे इसको, अगर इसको अलग अलग हम लेंगे तो पहला अगर हम पार्ट लेते हैं तो 0 is less than mod z plus 1, तो हो जाएगा 0 upon mod z is less than 1, तो 0 is less than 1 यानी मीनिंगलेस है, यानी पहला वाला हो गया मीनिंगलेस क्योंकि उसका कोई मतलब ही नहीं है। अब हम दूसरा वाला देखते हैं, फिर दूसरे वाले में क्या है कि mod z plus 1 is less than 2, और हमको लेस देन 1 पे लेना तो 2 नीचे आ जाएगा, तो हो जाएगा mod z plus 1 upon 2 is less than 1। इसका मतलब ये हुआ है कि हमको जो नीचे है तो यहाँ पे जो आपका डिनोमिनेटर में है वो z plus 1 होना चाहिए। तो अब इसको नेक्स्ट लाइन में देखिए, ये देखिए, अब वो तो मीनिंगलेस हो गया पहला वाला पार्ट। अब दूसरे वाले पार्ट में क्या हो गया, mod z upon 2 is less than 1, यानी मॉड z plus 1 जो है ये न्यूमरेटर में रहेगा, लेकिन पहले वाले पार्ट में ये होल आपका 1 अपॉन z plus 1 है, तो इसमें पहले वाले पार्ट का तो एक्सपेंशन नहीं हो पाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी z plus 1 में है। दूसरे वाले पार्ट में क्या है कि z plus 3 है, तो z plus 1 plus 2 कर देंगे, क्योंकि हमको z plus 1 को न्यूमरेटर में लेना है, इसलिए हम 2 कॉमन लेंगे यहाँ पे। तो जब हम 2 कॉमन लेंगे तो -1/4 हो जाए, ये पूरा पोर्शन ऊपर चला जाएगा, 1 प्लस z 1 plus 1 का होल अपॉन 2 का होल इनवर्स। तो पहला वाला पार्ट तो ये ऐसे ही रहेगा 1 अपॉन 1 अपॉन 2 1 प्लस z, और दूसरे वाले में हो जाएगा आपका -1/4 और summation n running from 0 to infinity -1 की होल पावर n और z plus 1 upon 2 की होल पावर n। तो इस तरीके से ये लॉरेंट सीरीज आ जाएगा थर्ड वाला। तो आप थर्ड वाला देखिए, समझिए, कोई डाउट हो तो पूछिए।
Sir, sir.
Sir, you are not audible, sir.
हाँ बेटा बताइए।
Sir ये सर आपने जो लिखा है 1/2 z plus 1 जो लिखा है सर फर्स्ट में, तो पहले वाला जो है सर।
हाँ, तो z plus 1 इसलिए लिखा है क्योंकि जानते हैं, क्योंकि ये जो आपका इनइक्वालिटी है उसमें टोटल z plus 1 है, इसलिए उसका एक्सपेंशन नहीं हो सकता है।
तो सर ये सही है नहीं? Yes sir, yes sir.
इसलिए दूसरे वाले पार्ट में z plus 3 है तो वो हमने ब्रेक किया है z plus 1 plus 2 में, क्योंकि हमको Numerator में z plus 1 लेना है तो वहां तो कॉमन ही नहीं हो पाएगा,
Yes sir, yes sir. Yes sir.
इसलिए पहले वाले पार्ट का एक्सपेंशन नहीं हो पाएगा, दूसरे का हो जाएगा।
Yes sir.
अब इसमें फोर्थ वाला देखिए, फोर्थ वाले में क्या है, mod z is less than 1। अब फोर्थ वाले में एक चीज ये है कि ये ऑलरेडी उस फॉर्म में है, mod z is less than 1, इसलिए इसका मतलब ये हुआ कि z जो है न्यूमरेटर में होना चाहिए, समझ में है?
Yes sir.
तो इस क्या काम करेंगे कि z plus 1 है ये हम लिख लेंगे, ये पूरा का पूरा ऊपर चला जाएगा, और उसमें क्या है हम 3 कॉमन लेंगे क्योंकि z numerator में होना चाहिए, इसलिए हमने वहां पे 3 कॉमन लिया है, तो 1 प्लस z upon 3 का होल इनवर्स हो गया है और उसको हमने एक्सपेंड कर दिया है। फिर उसके बाद एक लाइन लिख देंगे it is the Laurent series with the annulus mod z is less than 1। Fourth वाला समझ में आया बेटा?
Sir ये 1 प्लस जेड कैसे आया सर सीरीज में?
कहाँ पे? फोर्थ वाले में।
फोर्थ में ही sir. Yes sir.
अरे भैया फोर्थ में जो है 1 अपॉन z plus 1 है, चाहे हम z plus 1 लिखें या 1 प्लस z लिखें, एक ही तो बात है। और ये ऊपर का हो क्यों गया है जानते हैं?
Yes sir.
इसलिए क्योंकि वहां पे z है, वो ऑलरेडी उसी फॉर्म में है, mod z is less than 1, इसलिए ऊपर चला गया है।
Yes sir, yes.
समझ गए?
Yes sir.
हाँ, अब क्वेश्चन नंबर 2 देखिए। क्वेश्चन नंबर 2 में है expand 1 upon z square minus 3z plus 2 in the region A और बी दो पार्ट हैं, तो mod z is lie between 1 से 2 और दूसरा है आपका mod z minus 1 lie between 0 से 1। तो अब इसमें भी देखिए ए वाले पार्ट में देखिए, सबसे पहले तो हम ये काम ये करेंगे कि 1 upon z square minus 3z plus 2 को हम फैक्टर बनाएंगे, तो आएगा 1 अपॉन, बेटा ये ले पहुंच तो गिर गया, 1 अपॉन ये हो जाएगा 1 upon z minus 1 z minus 2। अब इसमें हम पार्शियल फ्रैक्शन लगाएंगे, तो पार्शियल फ्रैक्शन जब हम लगाएंगे तो ये हो जाएगा, ये आप घर पे करिएगा, 1 upon z minus 2 minus 1 upon z minus 1, ठीक है। अब जब ये आ जाएगा, इसके आगे क्या है, अब देखिए पहली कंडीशन क्या है, mod z is greater than 1 less than 2, तो एक एक पार्ट लेंगे। तो पहला पार्ट लिया है 1 is less than mod z, क्योंकि लेस देन 1 होना चाहिए तो हो जाएगा 1 upon mod z is less than 1। और दूसरे वाले पार्ट में क्या है, mod z is less than 2, तो 2 नीचे आ जाएगा क्योंकि mod z upon 2 is less than 1। अब आप देख रहे हैं कि एक पार्ट में है 1 अपॉन z और दूसरे में है z upon 2, तो इससे ये पता चल गया है कि पहले वाले पार्ट में हमको 2 कॉमन लेना तभी z by 2 आएगा, और दूसरे में क्या है, दूसरे में हम माइनस कॉमन लेंगे क्योंकि दूसरे वाले में क्या है, z नीचे है तो माइनस z common ले लेंगे हम, तो आ जाएगा 1 माइनस 1 अपॉन z। तो इस तरीके से ये इनवर्स होके ये एक्सपेंड हो जाएगा, और जब एक्सपेंड हो जाएगा तो लिख देंगे it is a Laurent series with the annulus mod z is greater than and less than 2। तो आप इसको पहला पार्ट समझिए, कोई डाउट हो तो पूछिए।
सेकंड का ये पार्ट समझिए, कोई डाउट हो तो पूछिए।
Okay sir.
दूसरा वाला पार्ट देखिए, दूसरे में क्या है कि mod z minus 1 is greater than mod z minus 1 is greater than 0 and less than 1। तो जीरो वाला पार्ट तो मीनिंगलेस है क्योंकि जीरो है। हमें एक पार्ट देखना है, क्या पार्ट देखना है कि mod z minus 1 is less than 1। और अब इसका मतलब क्या है, इसका मीनिंग ये है कि ऑलरेडी ये mod z minus 1 जो क्या है 1 से छोटा ही है। तो अब यहाँ पे जो आपका 1 अपॉन z minus 1 है ये तो एज it is रहेगा, इसमें एक्सपेंशन नहीं हो सकता है सेकंड वाले टर्म में, लेकिन फर्स्ट वाले टर्म में 1 अपॉन z minus 2 इसको ब्रेक करेंगे, जैसा कि अभी एक न्यूमेरिकल हमने ऊपर थर्ड वाला कहा था z plus 1 वाला, तो वही चीज यहाँ पे z minus 1 में है, तो हम z minus 2 को ब्रेक कर देंगे z minus 1 और माइनस 1 में, समझ रहे हैं? तो अब वो वहां पे सिर्फ माइनस कॉमन ले लेंगे। तो आप इसको देखिए सर और समझिए, और कहीं डाउट हो तो पूछिए। ये मैं दूसरे वाले पार्ट की बात बता रहा था। तो चूंकि पहले 0 is less than mod z minus 1 तो मीनिंगलेस है, हमें दूसरे पार्ट की जरूरत है, यानी mod z minus 1 is less than 1, तो ऑलरेडी लेस देन 1 है ये, इसलिए z minus 2 को ब्रेक कर देंगे z minus 1 minus 1 में, और z minus जो दूसरा पार्ट है वो तो एज it is रहेगा क्योंकि उसमें एक्सपेंशन हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी z minus 1 में है, हम उसमें क्या कॉमन ले लेंगे, इसलिए उसको हमने पहले लिख दिया है माइनस 1 अपॉन z, और दूसरे वाले में हमने क्या काम किया, माइनस कॉमन ले लिया है, तो हो गया 1 माइनस z minus 1 का होल इनवर्स, और फिर इसको एक्सपेंड कर दिया। एक्सपेंशन आपको मालूम, summation n running from 0 to infinity z minus 1 की होल पावर है, तो लिख देंगे it is the Laurent series within the annulus mod z minus 1 is greater than 0 and less than 1। यही चीज है। तो बी वाला पार्ट देखिए, समझिए, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए।
समझ में आया B part?
Yes sir.
किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट हो तुरंत पूछिए आप, ये नहीं हो कि आपको समझ में भी नहीं आ रहा आप कहें यस सर यस सर, ऐसा मत करिएगा, ना समझ में आया तुरंत पूछिए। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन में, लिखा है find the Laurent expansion for fz is equal to the 7z minus 2 upon z cube minus z square minus 2z in the region given by, पहली कंडीशन है mod z plus 1 is greater than 1 and less than 3 और दूसरा है mod z plus 1 is greater than 3। तो अब हम काम क्या करेंगे, फिर पहली वाली कंडीशन को अलग अलग ब्रेक कर देंगे। हमें लेस देन 1 चाहिए तो पहला वाला हो जाएगा 1 upon mod z plus 1 is less than 1 और दूसरा हो जाएगा mod z plus 1 upon 3 is less than 1। अब ये जो हमने लिखा है 7z minus 2 upon z cube minus z square minus 2z, ये आप घर पे इसको पार्शियल फ्रैक्शन से ब्रेक करिएगा। जब पार्शियल फ्रैक्शन से ब्रेक करेंगे तो आएगा z minus 1 upon z plus 1 और प्लस 2 अपॉन z minus 2, ये आएगा। ये आप घर पे करिएगा, ये जो पोर्शन है वो आप घर पे करिएगा इसको, और इसमें कम से कम एक पेज लग जाएगा, वन पेज। अब इसके आगे देखिए, अब हमको क्या करना है, z plus 1 चाहिए तो पहले वाले क्वेश्चन में z है, पहले वाले टर्म में z है, इसलिए प्लस 1 माइनस 1 कर सकते हैं।
दूसरे वाले में ऑलरेडी z plus 1 है, यानी दूसरा वाला जो टर्म है उसका एक्सपेंशन नहीं हो सकता है। तीसरे वाले टर्म में z plus 1 लाना है, इसलिए हम क्या काम करेंगे, z minus 2 है तो प्लस 1 और माइनस 1 कर देंगे तो हो जाएगा z plus 1 minus 3। तो इस तरीके से जो दूसरा वाला टर्म है उसको हमने पहले टर्म में लिख लिया है सबसे नीचे। जो दूसरा वाला टर्म है ये वाला टर्म, इसको हमने यहां पे लिख लिया है -3 अपॉन z plus, क्योंकि x का एक्सपेंशन नहीं हो पाएगा। अब देखिए नीचे है न्यूमरेटर में z plus 1 है, तो हमने यहाँ पे दूसरे टर्म में z plus 1 common लिया है, तो हो गया 1 माइनस 1 अपॉन z plus 1 का होल इनवर्स। और दूसरे टर्म में z plus 1 ऊपर है इसलिए हमने 3 कॉमन लिया है, तो -2 अपॉन 3 और ब्रैकेट में 1 माइनस z plus 1 upon 3 का होल इनवर्स। अब इसको एक्सपेंड कर देंगे, एक्सपेंशन आपको मालूम क्या होगा, -3 अपॉन z plus 1 और प्लस z plus 1 फिर summation n running from 0 to infinity -1 की पावर n into 1 upon z plus 1 की होल पावर n। फिर हो जाएगा आपका, हाँ -1 की पावर n नहीं होगा। फिर उसके बाद ये -1 ये सीधा होगा 1 अपॉन z plus 1 की होल पावर n, और उसमें हो जाएगा z plus 1 की होल अपॉन 3 की होल पावर n। तो लिख देंगे it is a Laurent series with the annulus mod z is greater than 1 and less than 3। तो इसको देखिए सर, और कोई डाउट हो तो पूछिए। सेकंड के फर्स्ट वाला।
सर इसको बता दीजिए, एक कॉपी पर करके बता दीजिए सर।
हेलो क्या कह रहे हैं?
इंटरमीडिएट में ये पोलिनोमियल।
हेलो क्या कह रहे हैं?
सर इसको कॉपी पर करके सर समझा दीजिए, ऐसे सर समझ में नहीं आ रहा।
अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
देखिए ये f z is equal to भी है 7z minus 2 upon z cube minus z square minus 2z। इसको जब पार्शियल फ्रैक्शन से ब्रेक करेंगे, ये आप घर पे करिएगा क्योंकि पार्शियल फ्रैक्शन आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा है। ये आया हमारी जो पहली कंडीशन है वो है mod z plus 1 is less than 3। ये अब हम इसमें पहला लेते हैं कि मॉड z plus 1, तो ये हो जाएगा 1 upon mod z plus 1 is less than 1, और दूसरा लेते हैं mod z plus 1 is less than 3, तो mod z plus 1 upon 3 is less than, हमको लेस देन 1 लेना होता है। अब हम काम क्या करेंगे, इस वाले में ये जो है इसको हम पहले लिख लेते हैं। क्यों? इसलिए क्योंकि इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता है, इसका एक्सपेंशन नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी z plus 1 में है। इसमें देख सकते हैं, इसमें काम क्या करेंगे कि यहाँ पे z है तो इसमें +1 और -1 कर लेंगे। भाई ये तो ये रहा और ये आपका ये रहा, और फिर इसमें क्या है +2 अपॉन z minus 2 है, तो इसको लिख सकते हैं z plus 1 minus 3। तो अब इसमें तो एक्सपेंशन नहीं हो सकता, तो ये तो एज it is रहेगा। अब ये देखिए,
सर जिसमें जेड
हाँ हाँ
सर जिसमें जेड +1 होता है उसमें सर एक्सपेंशन नहीं होता।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, कंडीशन के अकॉर्डिंग है। अगर यहाँ पे होता z plus 1 ना होके z होता, mod z is greater than 1 less than 3, तब यहाँ पे z plus 1 की आवश्यकता नहीं थी, तब ये तीनों किए जाते। समझ रहे हैं? ये तो कंडीशन के अकॉर्डिंग हो रहा है काम। इससे पहले आपका z minus 1 था और उससे पहले z था, जो कंडीशन होती है उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पे z plus 1 already ऐसा है इसलिए हम इसका एक्सपेंशन नहीं कर सकते हैं क्योंकि हो ही नहीं पाएगा।
Yes.
समझ रहे हैं? अगर यहाँ पे z होता, z plus 1 ना होके कंडीशन में z होता, तब इसको ऊपर ले जाते, 1 प्लस z का होल इनवर्स कर देंगे, वो एक्सपेंशन हो जाता है।
Yes sir, condition के।
लेकिन ये ऑलरेडी इस फॉर्म में, इसलिए इसका नहीं हो पाएगा। यहाँ पे z था तो इसको +1 -1 कर दिया, इसका एक्सपेंशन हो जाएगा। लेकिन इसके Expansion में क्या है, इसके एक्सपेंशन में z plus 1 नीचे होगा, तो z plus 1 नीचे का मतलब हो गया कि z plus 1 को कॉमन लेना है, माइनस z plus 1 को।
Yes sir.
यानी जब हम यहाँ पे z plus 1 को कॉमन लेंगे, भाई यहाँ पे माइनस है तो ये प्लस है, तो यहाँ पे हम जब कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा आपका z plus 1 minus 1 upon z plus 1 को कॉमन लेंगे तो हो जाएगा आपका 1 माइनस 1 अपॉन z plus 1 का होल इनवर्स। ये समझे क्यों किया है? क्योंकि यहाँ पे नीचे है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, इसलिए इसको डिनोमिनेटर में होना है। अब यहाँ पे z plus 1 ऊपर है, ये z plus 1 common लेंगे तो ये प्लस ही रहेगा ना।
Yes sir. Yes sir.
अब यहाँ पे z plus 1 numerator में है, 3 डिनोमिनेटर में है। हमें कांस्टेंट से नहीं मतलब होता है, हमें इस फंक्शन ऑफ z से मतलब होता है। इसलिए यहाँ पे हम काम क्या करेंगे कि 3 कॉमन लेंगे। तो क्योंकि यहाँ पे 3 अपॉन z plus 1 है, 3 अपॉन z plus 1 है, तो इसलिए यहाँ पे क्या कॉमन लेंगे सर, यहाँ पे z, यहाँ पे क्या कॉमन लेंगे, यहाँ पे 3 कॉमन ले लेंगे, -3, तो ये हो जाएगा -2/3 और ये हो जाएगा 1 माइनस, ये हो जाएगा 1 माइनस z plus 1 की पावर 3 का होल इनवर्स। यहां तक समझ में आया? अब इसको एक्सपेंड कर देंगे।
Yes sir.
अब इसको जो है एक्सपेंड करके लिख देंगे आप, क्या हो जाएगा ये हो जाएगा आपका -1 upon z plus 1 और ये हो जाएगा 1 अपॉन z plus 1, ये हो जाएगा summation n running from 0 to infinity 1 upon z plus 1 की power n minus 2 upon 3 summation n running from 0 to infinity z plus 1 की power z plus 1 upon 3 की पावर n। अब यहाँ पे लिख देंगे it is a Laurent series in the annulus, क्या है, mod z is greater than 1 और लेस देन 3। समझ में आया ये?
Yes sir, yes.
अब दूसरा वाला देखिए, ये तो पहला पार्ट था, तो पहला पार्ट तो हमने कर दिया। दूसरे वाले में देखिए ये हो जाएगा mod z plus 1 is greater than 3, तो ये तो एक ही है, तो 3 upon mod z is less than, क्योंकि हमको लेस देन 1 लेना होता है, यानी z plus 1 नीचे होना चाहिए, तो पहले वाले पार्ट का तो नहीं हो पाएगा एक्सपेंशन क्योंकि ऑलरेडी z plus 1 के फॉर्म में है, लेकिन दूसरे वाले में क्या हो जाएगा +1 -1, वो यही है। तो यहाँ पे अब आपका क्या है, z plus 1 जो है वो नीचे है, यानी डिनोमिनेटर में है, यानी एक्सपेंशन में डिनोमिनेटर में होना चाहिए, इसलिए पहले में भी z plus 1 common ले लेंगे और दूसरे में भी z plus 1 common लेंगे और फिर उसको एक्सपेंड कर देंगे और लिख देंगे it is the Laurent series with the annulus mod z plus 1 is greater than 3 and less than r, where r is very large, बहुत बड़ा है। तो ये थर्ड वाला आसान है, देखिए तो समझ में आएगा सेकंड पार्ट? सेकंड पार्ट समझ में आया बेटा?
Yes sir.
थोड़ा सा इसको, थोड़ा सा जितने भी न्यूमेरिकल हमने कराए हैं शायद 2 या 3, तो थोड़ा सा हल्का सा समझिएगा ये न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में किस तरीके से क्या होगा, ठीक है। तो इस टाइप के Numerical बस इतने ही थे आपके।
Yes.
अब आपके Taylor Series के न्यूमेरिकल फिर आ गए हैं। अब इसमें लिखा है expand the function sine inverse z in the power of z। आपको याद होगा कि मैथमेटिक्स फर्स्ट में हमने एक पढ़ाया था Taylor Series, एक पढ़ाया था McLaurin series.
Yes sir. Yes sir, पढ़ाया था।
मैक्लरिन सीरीज चूंकि ये वन वेरिएबल है और हमने जो पढ़ा है वो टू वेरिएबल का पढ़ाया है, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता है। मैक्लरिन सीरीज में ये था कि हम in the power of x y expand करते थे, इसका मतलब है कि ओरिजिन होता था, और Taylor Series में कोई पर्टिकुलर पॉइंट होता है, और मैक्लरिन सीरीज में ओरिजिन होता था यानी जीरो। तो हम यहाँ पे काम क्या करेंगे कि एफ जेड क्या है, साइन इनवर्स जेड है, तो एफ डैश जेड निकाल देंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देंगे, फिर तिबारा, फिर चौबारा, फिर पचबारा, इस तरीके से हम डिफ्रेंशिएट करते जाएंगे जेड के रेस्पेक्ट में, और उसमें हम जीरो वैल्यू रख देंगे, यानी जेड के प्लेस पे जीरो। तो जब हम जेड के प्लेस पे जीरो रखेंगे तो f0 0 आएगा, f dash 0 1 आएगा, f double dash 0 0 आएगा, f triple dash 0 1 आएगा, f fourth 0 0 आएगा और f fifth 0 9 आ जाएगा। तो डिफ्रेंशिएशन आप घर पे करिएगा और हमारे वेरी करिएगा कि सही है कि गलत है। मेरा तो सही है और आप अपना देख लीजिएगा। समझ गए हैं?
जी sir.
Yes sir.
हाँ, अब इसके आगे देखिए, अब हमारे पास जो वो सीरीज थी मैक्लॉरिन सीरीज वन वेरिएबल, वो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा भी होगा, मुझे जहां तक मैंने पढ़ाया तो नहीं, लेकिन आपने पढ़ा होगा। तो उसका ये है आपका कि f z is equal to क्या होता है, f zero plus z f dash zero plus z square upon factorial 2 f double dash zero plus z cube upon factorial 3 f triple dash zero plus z की power 4 upon factorial 4 f fourth root 0। इस तरीके से तो जहां जहां जीरो इसको हटा दिया था हमने, तो z plus z cube upon factorial 3 plus z की power 5 9 upon factorial 5 plus up to so on। इसी तरीके से चाहे हम उस तरीके से क्वेश्चन पूछें, चाहे हम ये लिखें कि Taylor Series का एक्सपेंशन करिए z is 0 के, या ये कहें या वो कह दें जो इससे पहले कहा था कि expand the function sine inverse z in the powers of z। ये दोनों क्वेश्चन करना मैक्लॉरिन सीरीज ही है, लेकिन लिखने का तरीका अलग अलग है। तो आप क्वेश्चन 5 अपने आप देखिए, समझिए, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए। हमने उसमें एक्सपेंड किया है, इसमें हमने डायरेक्ट लिख दिया है। भाई एफ जेड है उसका हमने पार्शियल फ्रैक्शन कर दिया है तो अलग अलग हो गया है, तो एक्सपेंड कर दिया है। एक्सपेंशन तो बहुत आसान है, सीधे डायरेक्ट हो गया है समेशन के फॉर्म में। इसके दो मेथड, एक पहले मेथड में हमने इससे पहले वाला न्यूमेरिकल में सिंपल किया है और ये हमने डायरेक्ट मेथड अप्लाई किया है जो इससे पहले वाले न्यूमेरिकल्स में किए हैं हमने।
हो गया सर।
अब आते हैं सिंगुलर पॉइंट पे।